ऋतिक रोशन ने अपने 2018 के कैलेंडर में बेटों के साथ दो तीन वैकेशन भी मार्क किए हैं। वो सिंगल फादर हैं और अपने बेटों की हर ज़रूरत का ख्याल अकेले ही रख रहे हैं। यह कहना गलत नहीं होगा कि 43 वर्षीय ऋतिक रोशन की पूरी दुनिया उनके दोनों बेटों रेहान 11 और रिदान 9 के इर्द गिर्द घूमती है। अगर आप ऋतिक की जिंदगी को करीब से देखेंगे तो पाएंगे कि जब भी पैरेंटिंग ड्यूटीज की बात आती है तो ऋतिक हमेशा सबसे आगे रहते हैं। खैर, इस महीने के अंत तक वो फिर से अपने बेटों के साथ वेकेशन पर जाने वाले हैं। उन्होंने अपनी आने वाली फिल्मों के शूटिंग शेड्यूल्स को भी इसी हिसाब से तय किया। दोनों बेटों को पसंद है एडवेंचर स्पोर्ट्स। ऋतिक के करीबी दोस्त ने बताया है, ऋतिक के वीकेंड्स बहुत नॉर्मल होते हैं। वीकेंड्स पर या तो वे अपने बेटों के लिए कुकिंग करते हैं या फिर उन्हें लेकर कोई मूवी देखने का प्लान बनाते हैं। In short it's all about the voyage. इसके अलावा जब उन्होंने 2018 के लिए कैलेंडर प्लान किया तो उन्होंने सबसे पहले उसमें बच्चों के साथ दो तीन वैकेशन मार्क कर लिए। वो अक्सर आउटडोर टूर पर साइकिलिंग, सर्फिंग या फिर रॉक क्लाइंबिंग के प्लान बनाते हैं और ऐसा इसलिए क्योंकि दोनों बेटों को एडवेंचर स्पोर्ट्स पसंद है। एक दूसरे की कंपनी को एंजॉय करते हैं। ऋतिक का कहना है, मुझे रेहान और रिदान के साथ ज़्यादा वक्त गुजारने का मौका नहीं मिल पाता, पर जब भी मिलता है मैं उनके साथ एंजॉय करने निकल पड़ता हूँ। जब हम तीनों साथ होते हैं तो बाप बेटे की तरह नहीं होते, बल्कि तीन अलग अलग शख्स के तौर पर होते हैं जो एक दूसरे की कंपनी को एंजॉय करते हैं। मेरे बेटों में कुछ कैरेक्टर गॉड गिफ्टेड हैं, जिन्हें मैं पसंद करता हूँ। बच्चों की पसंद के मुताबिक है अपार्टमेंट। ऋतिक का जुहू वाला सी फेसिंग अपार्टमेंट बिल्कुल वैसा ही है जैसा उनके बच्चों को चाहिए। मतलब जैसे जैसे वो बड़े होते जा रहे हैं, घर उनकी ज़रूरतों के हिसाब से बदलता जा रहा है। चाहे वो प्ले एरिया हो या रिक्रिएशन एरिया जहां वो अपनी मर्जी के टीवी शोज और फिल्में देखते हैं, सब कुछ उनकी पसंद से ही तैयार किया गया है।